Good evening everyone, welcome to civil services study practice set number ये 266 है UPPSC के लिए, और इस सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 266 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, और इन सभी टेस्ट की आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो, फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या WhatsApp करके। पहला प्रश्न है, समरत निम्नलिखित में से कहाँ की अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है, यानी इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, आईसीबीएम प्रणाली पर आधारित समरत, सरमत, सॉरी, ठीक है, सरमत कहाँ की है? रूस की। तो 20 अप्रैल 2022 को रूस द्वारा सरमत नामक इंटरकॉन्टिनेंटल इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया, अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। भारतीय तटरक्षक बल ने राष्ट्रीय स्तर के प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास नेट पोल रेक्स के किस संस्करण का आयोजन हाल ही में गोवा में किया? कौन सा संस्करण था यह? नेट पोल रेक्स का आठवां संस्करण था। तो भारतीय तटरक्षक बल ने राष्ट्रीय स्तर के प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास नेट पोल रेक्स के आठवें संस्करण का आयोजन 19 अप्रैल 2022 को गोवा में किया। क्वेश्चन नंबर थ्री है और प्रश्न है कि एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? एल रूट सर्वर, जिसमें अपना ही एक सर्वर होता है गवर्नमेंट का, ठीक है, आंधी आए तूफान आए कोई मतलब नहीं है, सर्वर चलता रहता है, और यह है राजस्थान, ऑप्शन नंबर ए। तो एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य है राजस्थान। देखिए, इस नए स्थापित रूट सर्वर के साथ डोमेन नेम सिस्टम के लिए राजस्थान अब किसी रूट सर्वर पर निर्भर नहीं रहेगा। अब यदि भारत या एशिया में किसी भी प्राकृतिक आपदा या तकनीकी गड़बड़ी के कारण इंटरनेट कनेक्टिविटी में कोई समस्या आती है तो राजस्थान राज्य बिना किसी रुकावट के इंटरनेट का प्रयोग कर सकेगा। देखिए, निर्बाध मतलब बिना किसी बाधा के इंटरनेट इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ यह सर्वर राज्य सरकार को अपनी प्रमुख डिजिटल सेवाएं प्रदान करने और ई गवर्नेंस लागू करने में सहायता करेगा। यह नई सुविधा राज्य के इंटरनेट बुनियादी ढांचे को मजबूत करेगी और सभी इंटरनेट आधारित संचालन की लचीलापन और सुरक्षा में सुधार करने में भी मदद करेगी। तो राजस्थान का नाम याद रखिएगा, एल रूट कनेक्टिविटी या L route server. Question number four पर आ जाइए। आयरन बीम नाम से नई लेज़र मिसाइल रक्षा प्रणाली का परीक्षण निम्नलिखित में से किस देश द्वारा किया गया है? आयरन बीम नाम से नई लेज़र मिसाइल रक्षा प्रणाली का परीक्षण किया है इसराइल ने। तो आयरन बीम नाम से नई लेज़र मिसाइल रक्षा प्रणाली का परीक्षण 14 अप्रैल 2022 को इसराइल ने किया।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं लॉक्ड सील्ड 2022 पर। तो विश्व के सबसे बड़े साइबर सुरक्षा अभ्यास या साइबर अभ्यास की मेजबानी किस देश ने की है? क्या है इसका उत्तर? चीन नहीं है, अमेरिका नहीं है, रूस नहीं, यूक्रेन नहीं है, एस्टोनिया है। तो विश्व के सबसे बड़े साइबर अभ्यास जो कि है लॉक्ड सील्ड की मेजबानी किसने की है? अप्रैल 2022 में एस्टोनिया ने। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। किस देश ने ब्रह्मोस मिसाइल निर्यात हेतु ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के साथ समझौता किया है? वो देश है फिलीपींस। तो फिलीपींस ने 28 जनवरी 2022 को ब्रह्मोस मिसाइल, जो कि एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, इसके निर्यात हेतु जो है ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के साथ समझौता किया है। ध्वनि की गति से तीन गुना तक अधिक तेज है ये, ठीक है। All weather all season connectivity देती है, जल थल वायु कहीं से भी इसको दागा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। गेल यानी gas authority gas authority of India limited द्वारा प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के सम्मिश्रण की भारत की पहली परियोजना कहाँ शुरू की गई? प्रश्न इंपॉर्टेंट है और इसका उत्तर है एमपी, मध्य प्रदेश का इंदौर जिला। तो एक फरवरी 2022 को gas authority of India limited के द्वारा प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के सम्मिश्रण की भारत की पहली परियोजना इंदौर में शुरू की गई। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा हेतु डीएनए वैक्सीन लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? भारत है। तो कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा हेतु डीएनए वैक्सीन लगाने वाला विश्व का पहला देश भारत है। एग्जाम्पल के तौर पर कोवैक्सीन को ले लीजिए। कोवैक्सीन भारत की एकमात्र स्वदेशी कोरोना वैक्सीन है। यह भारत बायोटेक कंपनी द्वारा जो है इस वैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान के सहयोग से विकसित किया गया है। यह एक निष्क्रिय टीका, ठीक है, यानी इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है, जिसे रोग पैदा करने वाली सूक्ष्म जीवित सूक्ष्म जीवों को निष्क्रिय करके जो है विकसित किया गया है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर नाइन पर। दो स्टेटमेंट वाला ये प्रश्न है, बताने के में से कौन सा करेक्ट होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा 16 दिसंबर 2021 को महाराष्ट्र के जैतापुर में छः परमाणु ऊर्जा रिएक्टर स्थापित करने को सैद्धांतिक मंजूरी दी गई और इन रिएक्टरों को फ्रांस के तकनीकी सहयोग से स्थापित किया जाएगा। फ्रांस या रूस है? महाराष्ट्र के जैतापुर में छः परमाणु ऊर्जा रिएक्टर स्थापित करने को सैद्धांतिक मंजूरी मिली है छः सोलह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को, बिल्कुल फ्रांस के सहयोग से। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। अब आ जाइए दसवां प्रश्न है, भारत में पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस किस राज्य में बनाया गया? ये दिख गया होगा नाम आपको, ठीक है, केरल है।
तो जनवरी 2022 में भारत में पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस केरल राज्य में बनाया गया और भारत में अपनी तरह का पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस है ये, जिसने सभी प्रमुख आवासों में पक्षी प्रजातियों के वितरण और बहुतायत के बारे में ठोस आधारभूत डेटा तैयार किया है, जिससे भविष्य के अध्ययन को प्रोत्साहन मिला है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। हाल ही में ग्रेटा थनबर्ग निम्नलिखित में से किसकी एक प्रजाति का नाम पड़ा है? ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर किस प्रजाति का नाम पड़ा है? वैसे ही पर्यावरण कार्यकर्ता हैं वो, ठीक है, मेढक के नाम पर, ऑप्शन नंबर ए। तो हाल ही में खोजी गई रेन फ्रॉग, यानी रेन फ्रॉग की एक प्रजाति, यानी मेढक की एक प्रजाति के नाम पर ग्रेटा थनबर्ग का नाम रखा गया और इस प्रजाति का नाम पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर रखा गया है, जिसका संबंध स्वीडन से है, जिनका संबंध स्वीडन से है, किनका? ग्रेटा थनबर्ग का। तो मेढक के नाम पर रेन फ्रॉग। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे हम। दो स्टेटमेंट के साथ बताना कि कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, रक्षा मंत्रालय के द्वारा गणतंत्र दिवस 2022 की सर्वश्रेष्ठ झांकी एवं सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग टुकड़ियों के परिणाम 4 फरवरी 2022 को घोषित किए गए। ठीक है, और गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? 26 जनवरी को। बिल्कुल करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। इस परिणाम में उत्तर प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चुना गया है, तो कई बार बताया होगा। तो फिलहाल ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट हो जाते हैं करेक्ट, सी है इसका आंसर। तो गणतंत्र दिवस परेड में उत्तर प्रदेश की एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम विषय पर आधारित झांकी को मिला है प्रथम स्थान। नंबर थर्टीन पर अजय तेरहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बांसुरी महोत्सव का आयोजन किया गया? पीलीभीत जिला उत्तर प्रदेश का। तो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में तीन दिवसीय बांसुरी महोत्सव का आयोजन किया गया दिसंबर 2021 में, और इस महोत्सव में पीलीभीत के कारीगरों ने सोलह दशमलव जीरो छः फीट लंबी बांसुरी बजाकर जिले का नाम Indian book of world record में दर्ज कराया। नंबर थर्ड फोर्टीन पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट वाला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन का वर्चुअली माध्यम से आयोजन दिसंबर 2021 में किया गया और इस सम्मेलन का विषय नया शहरी भारत था। अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन 2021 का विषय क्या था? नया शहरी भारत। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। करेक्ट हैं दोनों के दोनों स्टेटमेंट और सी है इसका आंसर। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर, पंद्रह प्रश्न है, पंद्रहवा प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा हेलीपैड निम्नलिखित में से कहाँ बनेगा? कहाँ बनेगा देश का, भारत का सबसे बड़ा हेलीपोर्ट? ठीक है, ये नोएडा में बनेगा उत्तर प्रदेश के। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने नोएडा में देश के सबसे बड़े हेलीपोर्ट बनाने के प्रस्ताव को दिसंबर 2021 में मंजूरी प्रदान की थी और इसको नोएडा के सेक्टर एक सौ इक्यावन ए में बनाया जाएगा।
नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश का कौन सा कार्यरत हवाई अड्डा बन गया है? छठा, सातवां, आठवां, नौवां नौवां। तो देखिए, कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यानी कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट 20 अक्टूबर 2021 को प्रधानमंत्री द्वारा जो है इसका उद्घाटन किया गया और कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश का नौवां कार्यरत हवाई अड्डा बना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। सत्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट होगा इनमें। पहला स्टेटमेंट है, सौ प्रतिशत कोविड कोविड नाइन्टीन टीकाकरण पूरा करने वाला भारत का पहला राज्य दिसंबर 2021 में हिमाचल प्रदेश बना। ठीक है, हिमाचल प्रदेश। और दूसरा स्टेटमेंट है, पंद्रह जनवरी 2022 को राजस्थान के जैसलमेर में भारत पाकिस्तान सीमा पर स्थित लोंगेवाला नामक स्थान पर खादी के कपड़े से बना विश्व का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। तो विश्व का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज कहाँ फहराया गया? पंद्रह जनवरी 2022 को राजस्थान के जैसलमेर में। ये सही है दोनों के दोनों स्टेटमेंट और सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। चौरानवे वार्षिक अकादमी पुरस्कार यानी ऑस्कर पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार निम्नलिखित में से किसको दिया गया है? R R, the power of the dog, West Side Story, CODA. किसको मिला है? कोडा को। तो 27 मार्च 2022 को ऑस्कर पुरस्कारों में या चौरानवे अकादमी अवार्ड कह लो इनको, इनकी घोषणा की गई। इस साल जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब मिला कोडा को और डायरेक्टर कौन है इसके? Sian Heder. Question number nineteen पर आ जाइए। मेदाराम जतारा उत्सव का आयोजन निम्नलिखित में से कहाँ किया गया? यह भारत नहीं बल्कि एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय उत्सव है। इसका आयोजन किया गया है हाल ही में तेलंगाना में, मेदाराम जतारा उत्सव। तो 16 से 19 फरवरी 2022 के मध्य एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय द्विवार्षिक उत्सव मेदाराम जतारा उत्सव का आयोजन तेलंगाना में किया गया। बीसवां प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। पच्चीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन 12 से 13 जनवरी 2022 में वर्चुअली रूप से पुदुचेरी में किया गया और इस महोत्सव का मुख्य विषय था सक्षम युवा सशक्त युवा। पच्चीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का विषय या थीम सक्षम युवा सशक्त युवा। बिल्कुल वर्चुअली रूप से पुदुचेरी में, ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट और सी है इसका आंसर। तो 20 प्रश्न थे करंट से रिलेटेड, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद। इन सभी प्रश्नों की आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है उस पर कॉल या WhatsApp करके।